हे फ्रेंड्स, तो क्विक अपडेट में बात करते हैं Gal Gadot की अपकमिंग फिल्म क्लियोपेट्रा के बारे में, जिससे रिलेटेड काफी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आई है, जिसमें हाँ ये ब्रेकिंग न्यूज इस बार पैटी जेंकिंस से रिलेटेड नहीं बल्कि स्टूडियो से रिलेटेड है, जिस पर पहले मैंने आपको ये बताया था कि पहले इस फिल्म को पैटी जेंकिंस डायरेक्ट करने वाली थी और फिर क्या इस फिल्म के बाद वंडर वुमन थ्री, उसके बाद एक स्पिन ऑफ सीरीज उसी वंडर वुमन के यूनिवर्स से रिलेटेड, उस पर भी अपडेट पैटी जेंकिंस ने ही दिया था कि वो उस पर भी काम करेगी, जिससे ये बात साफ हो गई थी कि पैटी जेंकिंस हिसाब से बहुत ही ज्यादा बिजी रहने वाली है और इसी बिजी के चलते हुए उन्होंने एक और डील केविन फाइगी से जाकर स्टार वॉर्स के यूनिवर्स की कर ली, जिसकी धूमधाम से अनाउंसमेंट भी की गई। अब बाद में फिलहाल तो इस फिल्म को होल्ड पर डाल दिया गया, जिसके बाद समझौते के चलते अनफॉर्चुनेट पैटी जेंकिंस ने क्लियोपेट्रा फिल्म को छोड़ दिया, जिसे अब वो डायरेक्ट नहीं बल्कि प्रोड्यूस करेगी, जिसकी अब डायरेक्ट करने की जिम्मेदारी कायरी सेक लॉगलैंड को दे दी गई है, जो इस फिल्म को अब अपने हिसाब से डायरेक्ट कर कर फैंस को क्लियोपेट्रा की पूरी की पूरी स्टोरी प्रेजेंट करेगी। लेकिन अब मुझे लगता है कि इस विजन को पैरामाउंट स्टूडियो बिल्कुल भी प्रोड्यूस ना करते हुए इस फिल्म को ही उठाकर कचरे के डब्बे में यानी कि डब्बा बंद करने वाला था, जिससे हटकर इस पूरी की पूरी फिल्म की टीम ने स्टूडियो को ही स्वाइप कर कर अब इस फिल्म को यूनिवर्सल के अंडर बनाने की ठान ली है। जी हाँ, यूनिवर्सल स्टूडियो ने इस फिल्म के सारे के सारे राइट्स अब पूरी के पूरी टीम को अपने अंडर लेते हुए इस फिल्म को अपनी तरफ से ग्रीन लाइट दी है, यानी अब पूरे पैसे और बजट यूनिवर्सल स्टूडियो के रहेंगे, जिस पर अब कुछ भी हो जल्द से जल्द फिल्म के प्रोडक्शन को शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि ये फिल्म काफी टाइम से अनाउंसमेंट के बाद बस ऐसी ही अटकी हुई थी, जिसमें अब ये बड़ा अपडेट शायद फैंस को राहत देते हुए यही बात कंफर्म कर रहा है कि ये फिल्म साल 2024 तक तो रिलीज हो ही जाएगी। अब इतना टाइम तो लगेगा ही, क्योंकि बजट बहुत ही ज्यादा बड़ा रहेगा इस फिल्म का, जिसमें किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, तभी जाकर ये फिल्म क्लियोपेट्रा के एक अच्छे खासे यूनिवर्स की काफी जबरदस्त फिल्म बनेगी, जिस बारे में अब आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.